अगर आप एक CSC वेली है कॉमन सर्वेशन रेशन चालक है और आपने अभी तक IRCTC रेशन नहीं किया है क्योंकि आप सभी को पता है कि 1000 रुपे पे करना पड़ता है करने के लिए तो दोस्तों अभी आप सभी के लिए बहुत बड़ी निकल के आ रही है संदु जहाब 22 में CSC तरफ से बहुत ही बड़ा जो अपडेट निकल के आ रहा है जैसे कि मैंने सुबह ही वीडियो बना कर आप सभी को बता दिया था कि CSC तरफ से दिनिस्टाइगे संद्रेट हंडल पर बताया था कि सभी CSC वेली जिन्हों ने अभी तक IRCTC एजन रेसेशन नहीं किया है अगर वह इस तमये एजन रेसेशन करते हैं 14 जनवरी से लेकर 20 जनवरी तक अकर IRCTC का एजन रेसेशन कोई भी वेली करता है तो उसको मातर 100 रुपे में रेसेशन करना है मातर उसका 100 रुपे लेगा वह अपने पूरे 900 रुपे बचा सकता है अगर आप 20 जनवरी के बाद IRCTC एजन रेसेशन करते हैं तो वहां पे आपको फिर से 1000 रुपे पेगरना पड़ेगा तो इससे अच्छा है बहुत ही अच्छा है जितने भी CSC वेली भाई है चाहे वो यह फिर नए CSC वेली हैं अगर आपने अभी तक IRCTC का रेसेशन फर्म फिलब नहीं किया है तो फटाबर आप फिलब कर लीजिए और जो लोग फुराने वेली हैं जिन्होंने IRCTC का फिलब कर रखा है और अभी तक उनको ID पासवोड नहीं मिला है तो आप सभी के लिए इस आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ अत्ते के लिए जाहिए निवाद रखाए